रादे रादे कैसे हैं आप सब लोग ठीक होंगे तो मैं भी ठीक हूँ स्वागत है आपका हमारे चैनल संगीता त्यागी ब्लॉग्स में तो आज मैं बनानी जा रही हूँ खिचड़ी, खिचड़ी बनानी के लिए मैंने दो मीडियम साइज के प्यास लिए हैं और फ्रोजन मटर है और एक आलू है और ये अरहर की दाल, चना दाल and चावल तो चलिए स्टार्ट करते हैं, कुकर को मैंने गैस पर रखती है, इसमें दो चम्मच घी डाल दिया है, घी जब बच्छे से गरम हो जाएगा तो हम इसमें एक पिंच हींग, एक छोटा चम्मच जीरा और थोड़ी सी लाल मिर्च, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, आप प्यास डाल रहे हो या आलू डाल रहे हो सबसे पहले डाल दो तो धांस नहीं उड़ता जादा, तो जैसी मैं इसमें लाल मिर्च डालूँगी उसके तुरंत बाद में प्यास डाल दूँगी जिससे धांस न उड़े, यह देखिए मैं इसको अच्छे से भूल लूग उसके बाद हम इसमें आड करेंगे अपने आलू कटे हुए हमने काट के रखे थे इने हम अच्छे से इसमें फ्राई कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे उसके बाद हम इसमें फ्रोजन मटर आड कर देंगे यह टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक अब यह हमने मटर एड कर दिये इसमें फ्रोजन उसके बाद हम इसमें अच्छे से मिक्स करके उसके बाद हम इसमें चनी की दाल डालेंगे चनी की दाल को मैंने दो घंटे भीगो के रख दिया था क्योंकि इसे पकने में टाइम लगता है इसलिए ये इसे दाल चनी की दाल को मिक्स करने के बाद हम इसमें तूर दाल अरहर दाल जो भी आप बोलते हूं वो हम इसमें एड कर देंगे इसको अच्छे से दो के मैंने रख लिया है तो चनी की दाल हमारी थी आदा कटोरी और अरहर की दाल है छोटा एक कटोरी उसके बाद जो हमने चावल भीगो के रखे थे 15 मिलट के लिए आदे से थोड़ा ज्यादा है ये चावल वो एड कर देंगे आप चाहें तो चावल कम्या ज्यादा कर सकते हैं और हाँ ये रेसीपी बहुत अच्छी लगती है फिचरी जबनती है बहुत मेरी तो परसनली फेवरिट है आप भी ट्राइ करें दहीर नहीं के साथ बहुत अच्छी लगती है thanks कि इसके बाद मैंने थोड़ी सी मेर्ची एड की है हल्दी थोड़ी सी और एक पिंच हींग फिर से एड़ किया है तड़के में भी मैंने एड़ की थी उसके बाद फिर से में ड़ कर रही हूं बहुत अच्छा टेस्ट आता है अब हम इसमें पानी आट करतेंगे पानी में इसमें 5 कटोरी आट किया है पानी मुझे और डालना था बढ़ टोकर शोटा पड़ गया था तो इसलिए मैंने और नहीं डाला उसके बाद मैं इसमें एक चम्मत चाट पसारा डाल दूगी और हम जो फिर उसके बाद ये से मिक्स करने के बाद मैं इसके जो कोकर कर ढखकर है वो लगा दूगी और जो गैस की फ्ले में उसको मीडियम कर दूगी और हमें मीडियम गैस पर ही इसको पकाना है इसको लगा के रख देंगे एक सीटी आने तक पकाना है सिर्फ हमें ये देखिए हमारी खिश्री बन चुकी है ये हाँ थोड़ी गाड़ी हो गई थी मेरे बेटे को बहुत भूख लग रही थी तब मैंने उसे ऐसी दे दिया था उसके बाद मैंने इसको पानी को अच्छे से गरम करके फिर इसमें एड कर दिया था अगर आपकी भी हो जाती है सपोस्स ऐसे गाड़ी या कुकर चोटा पड़ जाता तो आप भी ऐसे कीजिए उसके बाद जब आपकी खिश्री अच्छे से बन जाए तो उसके बाद जब भी आप सर्फ करें तो ऐसे उपर से गी का तड़का लगा दीजिए इसमें थोड़ा सा जीरा डालके बस प्लेट में जैसे निकालके प्लेट में या फिर सीधा कुकर में आप ऐसे तड़का लगा सकती है बहुत टेस्टी लगती है और थोड़ा से अगर बच्चों के लिए आप खी डाल दे तो और अच्छा है यह हमारी खिश्री अच्छ से पक गई है तड़का भी हमारा रेडी है अब हम इसमें डाल देंगे तड़के को गर्मा-गरम खिश्री हमारी रेडी है तो अगर यह मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें शेयर करें और आपको मिल जाए थैंक यू फॉर वाचिंग बाई बाई मिलते हैं नेक्स वीडियो में